से अलो एबरीबन कैसे हैं आप सभी इन इस वीडियो वी हैफ डिसक्स्ट बाउट इन्जिनिर्ण ड्राइंग्स में हम जो पैंस्ल्स उस करते हैं कितने टाइप की फैंसिल्स होती हैं किस तरह की पैंसिल्स हम यूज करते हैं हाड सौन्फ मीडियम और अकोडिंग टूशीज तो यह सारी की नेसेरी इंफॉर्मेंशन अब इंजिनिर ड्रैंग सáरी इंफॉर्मेंशन को पॉण से कब यूज करते हैं तो यह सारी इंफॉर्मेशन एक वीदियो को करना दो ना बुला और हाँ वुद नहीं हैं अगर आपने अभी हमारे चैनल में तो सब्सक्राइब नही आपको मिल सकें तो चलिए विदाओ थे दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किये इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं है सकति different types of pencils जैसा कि pencils different type के pencils है वो क्या है यह सारह चीज़े सबसे पहले बात करते हैं वाट इस pencil pencil क्या है फैंसिल कि अगर हम बात करें थे तो पैंसिल देखिए जो क्या है आप एंसिल इज एक काइंड ओफ राइटिंग एक्यूपमेंट दैट इज आल्सो यू तुड्रा यूजली ओन पेपर इत मींस पैंसिल क्या है एक रिखने के जो भी हम रिटन यानि लिखने के लिए हम जो भी इस्टूमेंट यूज करते हैं त जूदि करते हैं जिसकी जो वैंटर कौको यह करते हैं ऐसक यह तो यह हैंस्यागोनल श् funds पैनिल सकती है तो है शोगाइप सिए तो है तक पैंसिल की पैंसिल्स किया है ऐहां वेसी में देखärum yeah यहां पर पैंसिल द्रॉ करने के लिए कोई भी फिकर के लिए हम पैंसिल यूज़ करते हैं व्यूंग बात करतें जो ड्राइंग पैंसिल is मॉस्ट इंजिनेरिंग ड्रहींगल जो पैंसिल हैं इजिनेरिंगल में बहुत इंपोर्टेंट है कि हमें कब कहां कौन सी पैंसिल यूज़ करनीज कहते हैं तो stars of Pencil की बात करते हैं Types of Pencils में सबसे पहले हम बात करते हैं वह 9H, 8H, 7H, 6H, 5H and 4H, यह जो यह जो category है 9, 8, 6, 7, 6, 5, 4H जो pencils है यह hard pencils की category में आती हैं और इनका use करते हैं 4 fine lines, 2 tight, 2 light, fine lines और light lines के लिए हम इन pencils का use करते हैं hard pencil का, जैसे कि इस image में देखेंगे आप, and next के, next हमारा है medium, medium में क्या है, हमारी medium में दो category है, जो पहली category है वो 3H, 2H and H, 3H, 2H and H pencil यूज़ करते हैं और इसका use है for rework के लिए, for record work के लिए, record work के लिए हम इस तरह की medium pencil का यूज़ करते हैं, next pencil है, medium में ही है F and HB and B, ये जो pencils है, ये pencils का use करते हैं for lettering and arrowhead, कुछ letter लिखना है, हमें अपने drawings में या arrowhead लगानी है, तो वहाँ पर हम इस medium size की pencil का भी use करते हैं, F, HB and B, next, next जो types of pencil है, वो है, next pencil is soft pencil, soft pencil में 2B, 3B, 4B, 5B, 6B and 7B, ये जो pencils है, ये soft pencils की category में आती हैं, और use किसलिए हम भी करते हैं, for artwork के लिए, कोई art बनानी है, हमें art draw करनी है, तो उसके लिए हम इस तरह की soft pencils का भी use करते हैं, so guys, pencils को sharp करने की method होते हैं, pencil जब हम करते हैं, तो उसकी निप गिंजने के बाद खराब हो जाती है, तो उसको sharp करना होता है, तो हमें sand paper का भी use करते हैं, और softener का भी, दोनों ही method से pencil की nip को sharp किया जाता है, softener और sand paper की help जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, next is pencil uses of according to season, यह बहुत important है कि pencil का use, हम season के according हम कब हमें कौन सी pencil का use करना है, तो pen season के according बता हैं, तो for summer season, summer season में हम 4H pencil use करते हैं, 4H pencil fair line of good quality papers के लिए, and 3H pencil जो पैंसिल है वो fair lines work on ordinary papers, 2H pencil rough work primary lines के लिए हम यूज करते हैं, and H जो pencil है, वो arrowhead dimensions line के लिए हम summer season में जो पैंसिल करते हैं, वो यह कुछ pencils हैं, जो हम summer season में यूज करते हैं, next is rainy season, rainy season के लिए हम 2H pencil यूज करते हैं, fair lines on good quality paper, and H जो है, वो fair lines work on ordinary paper, F हम rough work, rough work and primary lines के लिए, और H भी पैंसिल, arrowhead and dimensions line के लिए, rainy season में हम यूज करते हैं, यह बहुत important सागाई है, हमें season के according कौन सी pencils यूज करनी हैं, next is winter season, winter season में हम 3H जो पैंसिल है, वो fair lines on good quality paper, fair lines के लिए हम 3H pencil का यूज करते हैं, winter season में, and 2H pencil का fair lines work on ordinary papers, पराने papers के लिए हम 2H pencil का यूज करते हैं, H जो pencil है, वो rough work, primary lines के लिए, and F जो pencil है, वो arrowhead and dimensions के लिए, हम use करते हैं, so guys, यह है according to season, हम कौन कौन सी pencil किस काम के लिए हम use करते हैं, तो यह दोस्त गाई बहुत important है, आप यह notes बना सकते हो, इनको note down कर सकते हैं, तो guys, यह तो था, आज के इस वीडियो में engineering drawings related pencils के बारे में, guys, engineering drawings में मैं जैसा कि पहले भी सारी वीडियो में step by step बना रहा हूँ, अगर आपने हमारे चैनल को जोईन नहीं किया है, सस्क्राइब नहीं किया है, तो झाले पहले, पहाले, यह झाले हैं, झाल झाल